हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम class eight book R S Aggarwal chapter 24 pie charts exercise 24 A question six से स्टार्ट करेंगे। बच्चों ये एक्सरसाइज 24 ए की फोर्थ वीडियो है। अगर आप क्वेश्चन वन से लेकर फाइव तक की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, वहाँ से देख सकते हैं। बच्चों ये आपको पता ही होगा जो एक्सरसाइज 24 में क्या है, हमने पाई चार्ट बनाना है। तो क्वेश्चन सिक्स है, the marks obtained by Sudhir in an examination are given below. तो ये ये जो मार्क्स हैं सुधीर को मिले हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर बच्चों यहाँ पर हिंट भी दिया गया टोटल मार्क्स ऑब्टेन्ड, तो हमने क्या करना है, इनको ऐड कर देना है, क्योंकि पाई चार्ट बनाने के लिए क्या करना पड़ता है, हमें सेंट्रल एंगल को निकालना पड़ता है, ठीक है। तो ये मैंने ऑलरेडी ये टेबल बना दिया है। सबसे पहले लिखा है टोटल मार्क्स ऑब्टेन, तो हमने क्या करना है, जितने भी मार्क्स आए ना, जैसे 105, 75, 150, 120, 90, इन सबको ऐड कर दिए तो हमारे पास 540, ये हमारे पास कितना आ गया, टोटल मार्क्स आ गए, ठीक है। जब हमने सेंट्रल एंगल्स को कैलकुलेट करना होता है तो हम क्या करते हैं, जो जैसे हमने इंग्लिश के जो सेंट्रल एंगल को निकालना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, 105 इंग्लिश के जो मार्क्स हैं ऊपर लिखेंगे, नीचे हम टोटल मार्क्स लिखेंगे। टोटल मार्क्स हमारा इनको ऐड करके कितना आया, 540, और हमने क्या करना है, 360 से हमने इसको मल्टीप्लाई करना है। देखो बच्चों, जो ये जो एंगल होते हैं ना पाई का, ये सर्कल का, इस सर्कल का जो है इसके कितने होते हैं, 360 डिग्री होते हैं। तो हमने क्या करना है, हमने एक हर एंगल लेना है। अब इसका 105 अपॉन टोटल मार्क्स इंटू जो हमारा ये है 360 है, इससे हमने क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। अब हम इसको देखते हैं, काटते हैं, जीरो से जीरो कट गई। हमने देखो बच्चों यहाँ पर जितना छोटा यूज़ कर सकते हो उतना छोटा यूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पर किससे जा रहा है, ये नाइन के टेबल चल जाएगा, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर और नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। उसके बाद टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, फिर ये थ्री पे चलेगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और थर्टी फाइव को टू से मल्टीप्लाई किया तो हमारे पास कितना आ गया, सेवेंटी डिग्री आ गया, ठीक है बच्चों। इसी तरह हमने हिंदी का सेंट्रल एंगल निकालना है तो सेवेंटी फाइव टोटल मार्क्स आएंगे यहाँ पर इंटू थ्री सिक्सटी, जीरो से जीरो कट गई, फिर नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, ये तो आपको पता चल गया। देखो इतना ही यहाँ पर आपका यहाँ पर जितना मतलब कि मैक्सिमम आप सोचो कि हम मिनिमम से मिनिमम नंबर के साथ करते हैं ताकि उतना काटना ना पड़े हमें, ठीक है। फिर ये तो आपको इमीडिएट हो जाएगा। फिर थ्री टू ज़ा सिक्स, रिमाइंडर वन फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, फिफ्टी डिग्री हो गया, ठीक है। अब मैथमेटिक्स का हम निकालते हैं सेंट्रल एंगल, तो इसका कितना है, one hundred fifty upon five hundred forty into three sixty.
ज़ीरो से ज़ीरो कट गया, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स। एक चीज़ याद रखना, ये ऊपर नीचे हमने एक ही नंबर से काटना होता है, ठीक है, और ये ऊपर नीचे ही कट सकता है, और ये इस तरह से और ये और इस तरह से, ठीक है ना, इस तरह से नहीं हम काट सकते। अब ये थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, ज़ीरो फिफ्टी मल्टीप्लाई टू कितना हो गया, हंड्रेड डिग्री हो गया। अब one hundred twenty upon five hundred forty into three sixty, zero से ज़ीरो कट गया, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी सिक्स, सिक्स नाइन ज़ा फिफ्टी फोर, और यहाँ पर नहीं नाइन के टेबल में कट रहे हैं, अच्छा ये नाइन के टेबल में हम काट रहे थे, सिक्स के टेबल में भी कट जाएगा, टू थ्री ज़ा, यहाँ पर क्या थ्री टू ज़ा सिक्स, थ्री थ्री ज़ा नाइन, ठीक है, तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, फोर्टी, फोर्टी इंटू टू कितना हो गया यहाँ पर एट्टी डिग्री हो गया, ठीक है। देखो ये मुझे थोड़ा सा काटने, अगर आपको काटने में दिक्कत है ना तो आपने एक ही लेके चलना है, ठीक है, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, इसलिए मैंने जैसे सिक्स के टेबल्स में भी काट दिया उसको, ठीक है। तो ninety upon five forty into three sixty, zero से ज़ीरो, नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, अब थ्री थ्री ज़ा नाइन और ज़ीरो, थर्टी टू इंटू टू कितना आ गया, सिक्सटी डिग्री आ गया, ठीक है। हम अपने सेफ्टी साइड लेके चलते हैं कि हम इनके देख लेते हैं, इनको ऐड करके हमारे पास थ्री सिक्सटी आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कि अगर कोई दिक्कत आ रही है तो हम यहीं देख लेंगे। तो सेवेंटी प्लस फिफ्टी कितना आ गया, one hundred twenty plus hundred, two hundred twenty plus eighty, three hundred और प्लस सिक्सटी, थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री। तो इसका मतलब ये थ्री हंड्रेड सिक्सटी बन रहे हैं, तो बिल्कुल सही है। अब हम पाई चार्ट बना रहे हैं। पाई चार्ट में सबसे पहले आपने क्या करना है, कोई किसी भी जो आपको कन्वीनियंट लगता है जगह के अकॉर्डिंग। देखो बच्चों यहाँ पर ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पर प्लेन पेज चाहिए, आप ये लाइनों वाले पेज पे भी बना सकते हैं, ठीक है। मेरे पास ऐसे बुक पड़ी थी इसलिए मैंने इस तरह से ये वाली बुक ले ली है। तो इसके लिए हमने क्या करना है, पहले सर्कल बनाना है, वो अपने अपने कन्वीनियंट के अकॉर्डिंग बनाना है, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर मैं बना रही हूँ, एक मिनट, पेंसिल थोड़ी सी, ये हमारा देखो सर्कल बनाने के लिए हमने क्या करना है, ये इनको बिल्कुल एक सीध में लेके आना है, ठीक है। फिर हमने ये इस तरह से कर दिया, ठीक है। मुझे किसी ने कहा था कि सर्कल भी बनाना बताओ, तो मैं यहाँ पर बना रही हूँ सर्कल भी। तो इस तरह से ये आपने एक सर्कल ड्रॉ कर देना है, ठीक है, ये अपने कन्वीनियंट रेडियस के अकॉर्डिंग। अब मैं यहाँ ऊपर ले आती हूँ, ये मैंने ड्रॉ कर दिया है। अब हमने क्या करना है, रेडियस ड्रॉ करना है, जिसको हम जैसे जैसे आप लिख सकते हैं, एक मिनट यहाँ पर सारे स्टेप्स भी लिख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे draw a circle, draw a circle of any convenient radius, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है, आप अपने कन्वीनियंट छोटा बड़ा जितना मर्जी ले सकते हो। फिर आगे हमने करना है draw a horizontal radius of a circle, रेडियस ऑफ अ सर्कल, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ से एक लाइन खींचूंगी, ये हमारा हो गया रेडियस, ठीक है। अब जैसे अगर पूरा है तो उसको डायमीटर कहते हैं, ये इतना हाफ होता है इसको रेडियस कहते हैं हम। अब हमने क्या करना है, अब हमने ये एंगल्स बनाने हैं। तो एंगल्स हमारे पास है इंग्लिश का सेवेंटी डिग्री और हिंदी का फिफ्टी डिग्री है। तो ये हमने बिल्कुल इस तरह से लाइन के ऊपर लाइन रख देनी है, ये देखो, राइट। अब हमने क्या बनाना है, सेवेंटी डिग्री का बनाना है। तो सेवेंटी डिग्री यहाँ आ रहा है, बिल्कुल ये जो लाइन है ना इसके यहाँ हमने एक डॉट लगाना है। फिर हमने क्या करना है, देखो इस तरह से एडजस्टमेंट करके और इस तरह से अब डी की हेल्प से अब यहाँ तक हमारा बनना चाहिए। ये मैंने लाइन लगा दी, ठीक है। लाइन लगाना भी कोई मुश्किल नहीं है। यहाँ पर हमने लिखा सेवेंटी डिग्री और साथ में लिख दिया इंग्लिश, राइट। अब हमने क्या बनाना है, फिफ्टी डिग्री का हिंदी में। अब इसी लाइन के ऊपर ये देखो, ये लाइन इसके ऊपर आनी चाहिए, ये देखो। अब यहाँ पर हम फिफ्टी डिग्री का बनाएंगे तो यहाँ से हम एंगल को काउंट कर रहे हैं। फिफ्टी डिग्री कहाँ आ रहा है, ये फिफ्टी डिग्री है, ये यहाँ पर आ रहा है, ये मैंने डॉट लगा लिया। फिर हम इस तरह से एडजस्टमेंट करते हैं, ये इस तरह से और यहाँ से इस तरह से डॉट की, तो एक लाइन यहाँ पर लगाते हैं, सर्कल तक हम लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे हम फिफ्टी डिग्री और ये हमारा क्या आ गया, हिंदी, ठीक है। उसके बाद मैथमेटिक्स, अब हम जो ये लाइन है ना इसके ऊपर हम रखेंगे, ये देखो ये इस तरह से, ठीक है। और मैथ के वन हंड्रेड फिफ्टी डिग्री, तो बच्चों यहाँ से स्टार्ट हो रहा है हमारा नाइन हंड्रेड, वन हंड्रेड फिफ्टी, एक मिनट, यहाँ पर आ रहा है, ये देखो वन हंड्रेड फिफ्टी यहाँ पर है, नहीं सॉरी हंड्रेड डिग्री है, मैथ्स का बच्चों हंड्रेड डिग्री है यहाँ पर, तो ये आ रहा है हमारे पर हंड्रेड डिग्री। ये यहाँ पर मैंने डॉट लगाया और ये मैंने यहाँ से ये डॉट लगाया था ना, ये इस तरह से सेटिंग करके और यहाँ से इस तरह सेटिंग करके ये हमने सिर्फ सर्कल तक लगाना है, ठीक है। ये देखो मैथमेटिक्स का जो हमारा एंगल आया था ना वो हंड्रेड डिग्री ही आया है, ठीक है। मैंने इसको देख लिया था, तो यहाँ पर लिखेंगे हंड्रेड डिग्री और यहाँ पर क्या आ जाएगा मैथमेटिक्स, मैथमेटिक्स, ठीक है बच्चों। अब साइंस का हमारे पास क्या है एटी डिग्री और सोशल साइंस का सिक्सटी। अब इसका एटी बनाएंगे तो सिक्सटी अपने आप बन जाएगा। तो अब इसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको ऐसे कर लेते हैं ना, थोड़ा सा हमने ये ऐसे रखना है इसके ऊपर, ठीक है ना। थोड़ा सा हम ये देखो ये देखो, ये ये हमारा हो गया, ये इस तरह से ये लाइन, ठीक है, ये डॉट पे हमारा आ गया। तो हमने नहीं, इसको एक मिनट, ये बेटे इसको हमने ऐसे रखना है, ये वाले इसको रखोगे ना आप, हाँ ये वाला ऐसे तभी बनेगा ना, हमने इसको बनाना है। तो कितना बनाना था हमने, 80 डिग्री। तो 80 डिग्री कहाँ आ रहा है हमारा, यहाँ आ रहा है 80 डिग्री, ठीक है। 80 डिग्री ये हमने, ठीक है, ये हमने लाइन ड्रॉ कर दी 80 डिग्री, ठीक है। ये है हमारा साइंस। और हमारे पास सोशल स्टडीज क्या 60 था, तो हमने अब इस लाइन के ऊपर रखना है, इस लाइन के ऊपर ना, तो हम क्या करेंगे इसको इस तरह से, ये देखो, ये देखो यहाँ से, यहाँ से, यहाँ पर मैं बताती हूँ, यहाँ पर फिर एक्चुअली लास्ट वीडियो में थोड़ा सा मैंने अपने अकॉर्डिंग बता दिया, पर यहाँ पर देखो आप, ये यहाँ पर इस लाइन पे हमने रख दिया, ये स्टार्टिंग लाइन ज़ीरो यहाँ से स्टार्ट हो गया, फिर सिक्सटी, ये देखो यहाँ तक हमारा सिक्सटी डिग्री बन गया। तो ये क्या हमारा सोशल साइंस है, सोशल साइंस सिक्सटी डिग्री साइंस, ठीक है। ये हमारा पाई चार्ट बन गया। अब हम स्टेप्स भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो स्टेप्स हमने क्या किया था, स्टार्टिंग विद हॉरिजॉन्टल रेडियस, तो यहाँ आप लिखेंगे स्टार्टिंग विद हॉरिजॉन्टल रेडियस, ठीक है बच्चों। रेडियस हम क्या करेंगे, मेक या फॉर्म जो मर्जी लिख दो, फॉर्म सेक्टर्स, हमने अब सेक्टर्स बनाए ना ये, विद सेंट्रल एंगल्स, ये एक किस्म से सेक्टर ही बने हैं सारे, विद सेंट्रल एंगल्स ऑफ, कहाँ से स्टार्ट किया था, सेवेंटी डिग्री से, seventy degree, fifty degree, hundred degree, eighty degree and sixty degree. फिर फोर्थ क्या था हमने, label each of them, label each sector, ठीक है, या ईच ऑफ देम लिख दो। और फिफ्थ आ जाएगा we obtain required pie chart, required pie chart, ठीक है बच्चों। इस वीडियो में हम क्वेश्चन सेवन को भी सॉल्व करेंगे। वीडियो थोड़ी लंबी हो रही है पर आपको ये सारा समझ आ गया तो ये आप खुद कर सकते हैं। क्वेश्चन सेवन भी करते हैं हम लोग। The following table gives the number of different fruits keep in a hamper, ठीक है। तो एक हैम्पर है जिसमें डिफरेंट टाइप्स के फ्रूट्स हैं। अब यहाँ पर मैंगोस भी हैं, एप्पल है, मैंगो ट्वेंटी सिक्स है, एप्पल थर्टी है, ऑरेंजेस ट्वेंटी वन है, कोकोनट फाइव है, पॉमग्रेनेट एट है। अब बच्चों यहाँ पर हमने पाई चार्ट बनाना है, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्या हमारे पास टोटल नंबर ऑफ फ्रूट्स होने चाहिए, तो हम क्या करेंगे इन सबको ऐड कर देंगे। फिर हमारे पास क्या है, पाई चार्ट बनाने के लिए सेंट्रल एंगल मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये भी मैंने ऑलरेडी ये ड्रॉ किया हुआ है। तो जैसे ये है, हमने इन सभी फ्रूट्स को हमने क्या किया, ऐड कर दिया टोटल नंबर ऑफ फ्रूट्स, तो हमारे पास क्या आ गया, 90 आ गया। 26 plus 30 plus 21 plus 5 plus 8, 90 आ गया। अब हम हर जो फ्रूट है उसका सेंट्रल एंगल निकालते हैं। तो इसी तरह आपने एक टेबल बनाना है जहाँ पर लिखना है टाइप ऑफ फ्रूट्स, नंबर्स और सेंट्रल एंगल। तो सेंट्रल एंगल तो आपको बनाना आ ही गया है, बस आपके पास यहाँ पर नंबर ऑफ फ्रूट्स नहीं दिए थे, तो हमने इससे और नहीं कंफ्यूज नहीं होना है। हमने क्या करना है, सबको ऐड के करके हमारे पास नंबर ऑफ फ्रूट्स आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या करेंगे, twenty six upon ninety into multiply हम थ्री सिक्सटी से करेंगे, जीरो से जीरो, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स। अब ट्वेंटी सिक्स प्लस फोर कितना आ जाएगा हमारे पास, वन हंड्रेड फोर डिग्री आ गया, है ना। अब यहाँ पर क्या thirty upon ninety into three sixty, zero से जीरो, नाइन फोर ज़ा thirty six, thirty into four आ गया हमारे पास वन हंड्रेड ट्वेंटी डिग्री आ गया। ठीक है, उसके बाद हमारे पास twenty one into upon ninety into three sixty, zero से जीरो, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो इसका हमारे पास आ गया एट्टी फोर डिग्री। इसी तरह five upon ninety into three sixty, zero से जीरो, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ट्वेंटी डिग्री आ गया यहाँ पर। अब eight into ninety into three sixty, zero से जीरो कर गया, नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, एट फोर ज़ा कितना आ गया, थर्टी टू डिग्री आ गया। अब इनको एक बार चेक करने के लिए आप इसको ऐड कर सकते हैं, ताकि अगर कोई गलती हुई है डिग्री निकालने में, ये एंगल्स निकालने में, तो यहीं पर सॉल्व हो जाए। ठीक है बच्चों, तो इनका कितना है, one hundred twenty four plus twenty, one hundred forty four आ गया, वन हंड्रेड फोर्टी फोर और एट्टी फोर और thirty two, four four eight plus two ten, zero one carry, eight four twelve, thirteen, three sixteen, और यहाँ पर कितना आ जाएगा, यहाँ पर टू हंड्रेड फोर्टी फोर आ गया ना। हाँ, ये इनको ऐड किया ना, वन हंड्रेड फोर और one hundred two hundred forty four, three hundred sixty आ गया। इनको ऐड करके थ्री हंड्रेड सिक्सटी आ रहा है। अब हम पाई चार्ट बनाते हैं बच्चों, मैं सर्कल बना देती हूँ पहले। बच्चों ये मैंने ना सर्कल बना दिया और यहाँ पर भी थोड़े से स्टेप्स भी लिखे हैं। तो सबसे पहले हमने वही लाइन लिखनी है, यही सभी में जब आप लिखने लिखोगे ना तो ये आपको लाइन से याद भी हो जाएंगी। Draw a circle of any convenient radius, फिर draw a horizontal radius of the circle. अब starting with the horizontal radius make sectors with central angle of. अब हमने एंगल के लेके यहाँ पर वो बना देने हैं, सेक्टर्स बना देने हैं। तो कैसे बनाएंगे, अब यहाँ पर हमने ये रखा पॉइंट पे, और यहाँ पर जो मैंगो है वो कितना है, वन हंड्रेड फोर है। ठीक है, थोड़ा सा मैं इधर रखती हूँ यहाँ पर। अब वन हंड्रेड फोर कहाँ आएगा बच्चों, तो ये देखो हंड्रेड, और यहाँ से देखो यहाँ पर हंड्रेड आ रहे हैं ना, तो यहाँ पर वन टू थ्री, ये जो फाइव है इससे हमें इधर डॉट लगाना है, ये इधर डॉट लगा दिया। ठीक है, अब हमने इनको मिलाना है, तो पहले सेटिंग कर लेते हैं डी की। अब ये मैंने ऐसे डी की सेटिंग कर ली और इन लाइन को ड्रॉ कर दिया, और यहाँ पर हमने लिखा वन हंड्रेड फोर डिग्री और यहाँ पर हमने लिखा मैंगोज़।
ठीक है, अब हमने इसको लेना है, इस पॉइंट पे रखे हैं। अब हमने क्या करना है, एप्पल्स 120 डिग्री, तो वो कहाँ आ रहे हैं, 120 यहाँ आ रहे हैं, राइट। तो अब मैं क्या करूँगी, इनको इस तरह से, है ना, ये हो गया। अब ये मैंने इस तरह से ड्रॉ कर दिया, है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे 120 डिग्रीज और ये क्या आ गया हमारे पास, एप्पल्स। ठीक है, अब हमने बनाने हैं ऑरेंजेस। ठीक है, तो ऑरेंजेस के लिए क्या करेंगे हम, इसको रखेंगे यहाँ पर, इस लाइन पे हमने बेस बनाना है। तो ऑरेंजेस हमारे पास कितने हैं, 84 डिग्री, है ना, 84 डिग्री। तो 80 यहाँ आया, देखो 80 है, तो ये 85 होगा। तो इसके हम बिल्कुल साथ वाले यहाँ पर, ये मैंने यहाँ डॉट लगा दिया। ठीक है, अब मैं इनको मिला लूँगी। देखो अब यहाँ तक मिलाने की ज़रूरत नहीं, हमें तो सर्कल तक चाहिए ना। ये मैंने इस तरह से कर दिया, तो ये बन गया हमारा 84 डिग्री। 84 डिग्री है ऑरेंजेस, 84 डिग्री ऑरेंजेस। ठीक है, अब हमने क्या बनाना है, कोकोनट। तो कोकोनट, तो ये इसकी लाइन ये है, तो कोकोनट कितने 20% और जो है पॉमग्रेनेट 32% है। तो इस लाइन के ऊपर हमने ये रखा इस तरह से, ये देखो, ये ये देखो बिल्कुल आ रही है हमारी। तो कितना है, ट्वेंटी, ट्वेंटी हम यहाँ पर लिखेंगे, 32 हमारा एज इट इज़ आ जाएगा। ठीक है, मैं आपको अभी बता भी देती हूँ। तो ये हमारा 20 आया, ये मैंने लाइन ड्रॉ कर दी। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं कितना है यहाँ पर 20 डिग्री, और यहाँ बाहर को ऐसे करके कोकोनट भी इस तरह से आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये जो हमारा बच गया, ये हमारा क्या हो गया, 32 डिग्री पॉमग्रेनेट, पॉमग्रेनेट। ठीक है बच्चों, इस तरह से ये आपने इसका पाई चार्ट बनाना था। आई होप ये आपको समझ आ गया होगा। अब ये भी हम कंप्लीट कर लेते हैं। Starting with the horizontal radius, make sector with central angle of, क्या बनाया था, 104 डिग्री का बनाया था, फिर 120 degree, 84 degree, 20 degree and 32 degree. Label इस सेक्टर, फिर इनके नाम लिख दिया हमने। We obtain required pie chart. सिर्फ अगर स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिखना है तो बस इतनी सी लाइनें लिखनी है, तो ये आपको याद हो जाएंगी। आई होप 6 और 7 क्वेश्चन आपको अच्छी तरह से समझ आ गया होगा। अगर फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो मैसेज कर सकते हैं। वीडियो यूज़फुल लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन 8, 9, 10 को सॉल्व करेंगे।